Hello guys, welcome to Mission Study. Guys, आज के इस वीडियो में हम कठोपनिषद के बारे में बात करेंगे, जो कि कृष्ण यजुर्वेद का अंतिम भाग का अंतिम अध्याय है। कठोपनिषद एक बहुत बड़ा उपनिषद है जिसमें प्रथम व द्वितीय दो अध्याय हैं और प्रत्येक अध्याय में तीन तीन वल्लियां हैं। कठोपनिषद में कुल छह वल्लियां हैं। गाइस, पिछले वीडियो में हमने कठोपनिषद प्रथम अध्याय के प्रथम वल्ली के दस श्लोक पढ़े थे। आज के इस वीडियो में हम ग्यारह से बीस तक के श्लोक पढ़ेंगे। So guys, let's start video. Video शुरू करने से पहले अभी तक आपने हमारे YouTube channel Mission Study को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, लाइक एंड शेयर कर लीजिए and don't forget to press the bell icon. So guys, let's start video. ग्यारहवां श्लोक है, यथा पुरस्ता दोभिता प्रतीत ओदालकीरा रुणिम मत्पृष्ठम सुखरात्रि शयिता वीत मनुस्तवाम ददृशिवान मृत्यु मुखात प्रमुक्तम। इसका अर्थ देख लेंगे। मुझसे प्रेरित होकर अरुण पुत्र उद्दालक तुझे पूर्ववत पहचान लेगा और शेष रात्रियों में सुखपूर्वक सोवेगा, क्योंकि तुझे मृत्यु के मुख से छुटकारा आया हुआ देखेगा। ये ग्यारहवां सूत्र है। दसवें श्लोक में हमने पढ़ा था कि नचिकेता यम से वरदान मांगते हैं कि मेरे पिता का जो शांत संकल्प चित्त हो, शांत संकल्प हो और उनका क्रोध शांत हो जाए और उनके नचिकेता के प्रति उनका व्यवहार क्रोध रहित हो जाए। अब इस इससे आगे की कड़ी को बढ़ाते हुए ग्यारहवें श्लोक में बताया गया है कि मुझसे प्रेरित होकर अरुण पुत्र उद्दालक है, तुझे पूर्ववत पहचान लेगा। नचिकेता को जो है अरुण पुत्र उद्दालक उसे पूर्ववत पहचान लेगा, पहले की तरह पहचान लेगा और शेष रात्रियों में सुखपूर्वक सोवेगा, क्योंकि तुझे मृत्यु के मुख से छूटकर आया हुआ देखेगा। अब हम इसको ये विधिवत स्टार्ट करते हैं। यथा पुरुषता दविता प्रतीत ओदालिक किरारुणिम मत्पृष्ठम। मुझसे प्रेरित होकर पुरुषता दविता प्रेरित होकर अरुण पुत्र उद्दालक ओदालिका उरुणिम पत्रिष्टम अरुण पुत्र उद्दालक यथा पूर्ववत प्रतीत पहचान लेगा। सुक्रात्रिम शयिताम वीत मन्युस्तवाम ददृशिवान मृत्यु मुखात प्रमुक्तम। और शेष रात्रियों में सुखरात्रि शेष रात्रियों में सुखपूर्वक शयिता सोवेगा। वीतमन्युस्तवाम क्योंकि तुझे वीतमन्युस्तवाम ददृशिवान मृत्यु मुखात प्रमुक्तम क्योंकि तुझे मृत्यु के मुख से छुटकारा आया हुआ देखेगा।
बारहवां श्लोक है, स्वर्गे लोके न भयम किंचन अस्ति न तत्र त्वं न जर्या विभेति उभे तितर्वा शनाया पिपाशे शोकातिगो मोदते स्वर्ग लोके। अब इसका अर्थ देख लेते हैं। हे मृत्युदेव, स्वर्ग लोक में कुछ भी भय नहीं है, वहाँ आपका भी वश नहीं चलता, वहाँ कोई वृद्धावस्था से भी नहीं डरता। स्वर्ग लोक में पुरुष भूख प्यास दोनों को पार करके शोक से ऊपर उठकर आनंद मनाता है। स्वर्ग लोके न भयम किंचन आस्ति। अब मृत्युदेव है, उनसे कहा जा रहा है कि स्वर्ग लोक में कुछ भी भय नहीं है। स्वर्ग लोके न भयम किंचित आस्ति, स्वर्ग लोक में कुछ भी भय नहीं है, न वहाँ आपका भी वश नहीं चलता, यम जी का भी वश नहीं चलता स्वर्गलोक में। न तत्र त्वम न जरिया विभेति, वहाँ कोई वृद्धावस्था से भी नहीं डरता। उभय तितरवा शनाय पिपाशे, स्वर्गलोक में पुरुष भूख प्यास दोनों को पार करके शोकातिगो मोदते स्वर्गलोके, शोक से ऊपर उठकर आनंद मनाते हैं। तेरहवां श्लोक है, स त्वम अग्नि स्वर्ग मध्येशी मृत्यु प्रभुहि त्वं श्रद्धानाय मह्यम स्वर्गलोका अमृत त्वं भजंत एतद द्वितीयेन वृणे वरेण। हे मृत्यु, आप स्वर्ग के साधनभूत अग्नि को जानते हैं, सो मुझ श्रद्धालु के प्रति उसका वर्णन कीजिए, जिसके द्वारा स्वर्ग को प्राप्त हुए पुरुष अमृत तत्व प्राप्त करते हैं। स्वर्ग को प्राप्त हुए पुरुष अमृत तत्व को प्राप्त करते हैं। दूसरे वर्ष से मैं यही मांगता हूँ। एक बार फिर से देखेंगे इस श्लोक को। स त्वम अग्नि स्वर्ग मध्येसी मृत्यु प्रभु ही त्वश सदनाय महेम। हे मृत्यु, हे यम, आप स्वर्ग के साधनभूत अग्नि को जानते हैं, सो मुझ पर श्रद्धा करके हमें बताएं। स्वर्ग लोका अमृतत्वम भजंत, स्वर्ग लोका अमृत त्वम भजंत, स्वर्ग को प्राप्त हुए पुरुष अमृत तत्व को प्राप्त करते हैं। एतद द्वितीयेन वृणे वरेण, इसलिए यह मेरा दूसरा वर है। चौदहवां श्लोक है, प्रत्यब्रवीमि तदु मे निबोध स्वर्ग्यमग्नि नचिकेत प्रजानन अनंत लोकाप्ति मथो प्रतिष्ठां विद्धि त्वमेतं निहितं गुहायाम। इसका अर्थ देख लेंगे। हे नचिकेत, उस स्वर्ग पद अग्नि को अच्छी तरह जानने वाला मैं तेरे प्रति उसका उपदेश करता हूँ, तू उसे मुझसे अच्छी तरह समझ ले। इसे तू अनंत लोक को प्राप्ति कराने वाले उसका आधार और बुद्धि रूपी गुहा में स्थित जान।
प्रते ब्रवीमि तदु मैं निबोध। हे नचिकेता, यम कहते हैं नचिकेता से, हे नचिकेता, उस स्वर्ग पद अग्नि को अच्छी तरह जानने वाला मैं तेरे प्रति इसका उपदेश करता हूँ। प्रति ब्रवीमि, ब्रवीमि मतलब उपदेश करता हूँ। तदु मैं निबोध स्वर्गम अग्नि नचिकेता प्रजानन, उस स्वर्ग पद अग्नि को अच्छी तरह जानने वाला अनंत लोक आपथी मथो प्रतिष्ठा, तू उसे मुझसे अच्छी तरह समझ ले। विद्युत्वमेत निहित गुहायाम, इसे तू अनंत लोक को प्राप्ति करने वाला उसका आधार और बुद्धि रूपी गुहा में स्थित जान। अनंत लोक को अपथित मथो प्रतिष्ठाम विद्युतोमेत निहितम गुहायाम। अब नचिकेता यम सॉरी यम नचिकेता से कहते हैं कि कि स्वर्ग के साधन को अच्छी तरह जान, तो अनंत लोक को प्राप्ति कराने वाला, प्रतिष्ठा को प्राप्त होने वाला, उसका आधार और बुद्धि रूपी गुहा में स्थित जान। पंद्रहवा श्लोक है, लोक आदि अग्नि तमुवाच तस्मै या इष्टका यावत् त्रिवा यथा वा स चापि तत् प्रत्यवद थोक्त मथाशय मृत्यु पुनर्वह तुष्ट। अब इसका अर्थ देख लेंगे। तब यमराज ने लोकों के आदि कारण भूत उस अग्निका के तथा उसके चयन करने में जैसी और जितनी ईंटें होती हैं एवं जिस प्रकार उसका चयन किया जाता है उन सब का नचिकेता के प्रति वर्णन कर दिया। और उस नचिकेता ने भी जैसा उससे कहा गया था वह सब सुना दिया। इससे प्रसन्न होकर मृत्यु फिर बोला, लोक आदि अग्नि तमुवाच तस्मै या इष्टका यावतिर्वा यथा वा। तब यमराज ने लोकों के आदि कारणभूत उस अग्नि का तथा उसके चयन करने में जैसी और जितनी ईंटें लगी थी होती हैं, अब अग्नि की चयन करने में जैसी और जितनी ईंटें होती हैं एवं जिस प्रकार उसका चयन किया जाता है उन सबका नचिकेता के प्रति वर्णन किया। स चापी तत्प्रत थोक्त, थोक्त मतलब वर्णन किया। मथाशय मृत्यु पुनर्वा तुष्ट, उस नचिकेता ने भी जैसा उससे कहा गया था वह सब सुना। इससे प्रसन्न होकर मृत्यु फिर बोला, मथाशय मृत्यु पुनर्वा तुष्ट, मथाशय प्रसन्न होकर मृत्यु यम पुनर्वा फिर बोला तुष्ट। सोलवा श्लोक है, तम ब्रवीत प्रियमाणो महात्मा वरम तवे हाथ ददामि भूय तवेव नाम्रा भविता यमग्निम श्रृंका चेमा मने करूपाम गृहाण। इसका अर्थ देख लेंगे। महात्मा यम ने प्रसन्न होकर उससे कहा, अब मैं तुझे एक वर और भी देता हूँ, यह अग्नि तेरे ही नाम से प्रसिद्ध होगा और तू इस अनेक रूप वाली माला को ग्रहण कर। तम ब्रवीत प्रियमाणो महात्मा, महात्मा यम ने, यम मृत्युदेव ने प्रसन्न होकर उससे कहा, नचिकेता से कहा, वरम तवेहा ददामि भूयम, अब मैं तुझे एक वर और भी देता हूँ। तवेव नामरा भविता मयग्निम, यह अग्नि तेरे ही नाम से भविता प्रसिद्ध, भविता जो है तेरे नाम से, तवेव नामरा तेरे ना ही नाम से भविता प्रसिद्ध यम अग्नि, यह अग्नि तेरे ही नाम से प्रसिद्ध होगी। शंका चेमा मने करुपाम गृहान, और तू इस अनेक रूप वाली माला को ग्रहण कर। शंका चेमा मने अनेक रूप वाली माला को करुपाम गृहान ग्रहण करे। सत्रहवां श्लोक है त्रिनाचिकेत तिस्त्र भिरत्य संधिम त्रिकरम कृतिरति जन्म मृत्यु ब्रह्मा जगम देवम अयम विदिताम निचायमाम शांतिम अत्यंत मेति। इसका अर्थ देख लेंगे। त्रिनाचिकेत अग्नि का तीन बार चयन करने वाला मनुष्य माता पिता और आचार्य, इन तीनों से संबंध को प्राप्त होकर जन्म और मृत्यु को पार कर जाता है तथा ब्रह्मा से उत्पन्न हुए ज्ञानवान और स्तुति योग्य देव को जानकर और उसे अनुभव कर इस अत्यंत शांति को प्राप्त हो जाता है। त्रिनाचिकेत तस्त्रिभृत्य संधि, त्रिनाचिकेत अग्नि का तीन बार चयन करने वाला मनुष्य है, माता पिता और आचार्य, इन तीनों से संबंध को प्राप्त होकर त्रिक्रम कृतिरति, इन तीनों से त्रिक्रम, इन तीनों से माता पिता और आचार्य से कृतिरति संबंध को प्राप्त होकर जन्म मृत्यु, जन्म और मृत्यु को पार कर जाता है। ब्रह्मा जगम देवम अयम विदित्वा, तथा ब्रह्मा से उत्पन्न हुआ ज्ञानवान और स्तुति योग्य देव को जानकर निचायेमा शांति अत्यंत मेति, और उसे अनुभव कर इस अत्यंत शांति को प्राप्त हो जाता है। अठारहवां श्लोक है त्रिनाचिकेतस्त्रियते दिदित्वा य एवं विद्वांश्चनुते नाचिकेतम स मृत्यु पाशान्युपूरत प्रणोद शोकातिगो मोदते स्वर्गलोके। इसका अर्थ देख लेंगे। जो त्रिनाचिकेत विद्वान अग्नि के इस त्रय को यानी कौन ईंटें हो, कितनी संख्याओं में है और किस प्रकार अग्नि चयन किया जाए, इसको जानकर नचिकेत अग्नि का चयन करता है। वह देहपात से पूर्व ही मृत्यु के बंधनों को तोड़कर शोक से पार हो स्वर्गलोक में आनंदित होता है। त्रिनाचिकेत तस्त्रयते मेत दिदित्वा, जो त्रिनाचिकेत माता पिता और आचार्य, त्रिनाचिकेत इस तरह से नाम आया है, दो जो त्रिनाचिकेत विद्वान अग्नि के इस त्रय को यानी कौन ईंटें हैं, कितनी संख्याओं में हैं, किस प्रकार अग्नि चयन किया जाए, इसको जानकर नाचिकेत अग्नि का चयन करता है। वह देह देहपात से पूर्व ही मृत्यु को बांधने को तोड़कर शोक से पार हो स्वर्ग में आनंदित होता है। अब नचिकेता के लिए कहा गया है कि वो नचिकेता जो है अग्नि का चयन करता है और वह देहपात से पूर्व ही मृत्यु के बंधनों को तोड़कर शोक से पार होकर स्वर्ग में आनंदित होता है। एक बार फिर से देखेंगे इस श्लोक को। त्रिनाचिकेतस्त्रयते यमेत दिदित्वा य एवं विद्वान् शृणुते नाचिकेतं स मृत्युपाशान पूरत प्रणो शोकातिगो मोदते स्वर्ग लोके। त्रिनाचिकेतस्त्र यमेत दिदित्वा, जो त्रिनाचिकेत विद्वान अग्नि के इस त्रय को यानी कौन ईंटें हो, कितनी संख्याओं में हो और किस प्रकार अग्नि चयन किया जाए, इसको जानकर नचिकेता अग्नि का चयन करता है। स मृत्यु पाषाण पूरत प्रणोद शोकातिको मोदते स्वर्गलोके, वह देहपात से पूर्व ही मृत्यु के बंधनों को तोड़कर शोक से पार हो स्वर्ग लोक में आनंदित होता है। उन्नीसवां श्लोक है, एष ते अग्नि नचिकेत स्वर्गीय यम वृणीथा द्वितीयेन वरेण एतम अग्नि तवेव प्रक्ष्यन्ति जनास तृतीयं वरम नचिकेतो वृणीष्व। इसका अर्थ देख लेंगे। हे नचिकेत, तूने द्वितीय वर से जिससे वर्ण किया था वह यह स्वर्ग का साधनभूत अग्नि तुझे बतला दिया। लोग इस अग्नि को तेरा ही कहेंगे। हे नचिकेत, तू तीसरा वर और मांग ले। एष ते अग्नि नचिकेत स्वर्गीय, यमराज नचिकेता से कहते हैं, हे नचिकेता, एष ते अग्नि चिकेत स्वर्गीय, तूने द्वितीय वर से जिसे वर्ण किया था वह यह स्वर्ग का साधनभूत अग्नि तुझे बतला दिया। यम वर्णित था बतला दिया, यम के द्वारा वर्णित किया गया, बतला दिया गया द्वितीय वर से, यम के द्वारा तुम्हें द्वितीय वर से बतला दिया गया। एतम अग्नि तवेम प्रक्षति जनात्, यह अग्नि तेरा ही कहेंगे। तृतीयम वर नचिकेतो वृणीष्व, हे नचिकेत तू तीसरा वर और मांग ले। बीसवां श्लोक है, ययं प्रेते विचिकित्सा मनुष्य अस्तिति एके नायम अस्तिति चेके एतद्विधा मनुशिष्टव्यां वराणामेष वर स्थितियम। मरे हुए अर्थात मरे हुए मनुष्य के विषय में जो यह संदेह है कि कोई तो कहते हैं रहता है और कोई कहते हैं नहीं रहता, आपसे शिक्षित हुआ मैं इसे जान सकूं, मेरे वरों में यह तीसरा वर है।
अब नचिकेता यमराज से अपना तीसरा वर भी कहते हैं। वो कहते हैं कि ययम प्रति विचिकित्सा मनुष्य अस्तित्व एके नायम अस्तित्व चेके एतत् द्विधा मनुष्य स्वत्याम वराणाम एष वर स्थिति है। मरे हुए मनुष्य विषय में जो यह संदेह है, नचिकेता यमराज को अपना तीसरा वर बता रहे हैं यहाँ पर। मरे हुए मनुष्य के विषय में जो ये संदेह है कि कोई तो कहते हैं कि रहता है और कोई कहते हैं नहीं रहता है। ययम प्रति विचिकित्सा मनुष्य अस्तित्व के नाम से चेके। अब मरे हुए मनुष्य के विषय में जो यह संदेह है कि कोई तो कहता है रहता है और कोई कहते हैं नहीं रहता। एतद्विदा मनुष्यष्टुयाम, इसे मैं आपसे शिक्षा पा चुका हूँ, वरन पा चुका हूँ, सॉरी, इससे मैं आपसे शिक्षित हुआ, मैं इसे जान सकूं, आपसे शिक्षित हुआ मैं इसे जान सकूं। वर्णामेश्वर स्थितियम, वरों में मेरा यह तीसरा वर है। अब नचिकेता ने यमराज को अपना तीसरा वर भी बता दिया। फ्रेंड्स, इसी के साथ आज का हमारा ये वीडियो कंप्लीट होता है। Thanks for watching friends and keep supporting.